मज़ीद ऐसी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी हर वीडियो आपको मिल सके।
अस्सलाम वालेकुम welcome to Mr DYS Exam Consultant channel. आज हम वर्ड्स और सिनोनिम की तीसरी पार्ट में कुछ अहम पढ़ेंगे। सबसे पहले जो वर्ड है अल्यूड, उसका सिनोनिम है रेफ़र इनडायरेक्टली। अल्यूड की मीनिंग होगी इशारा करना या हवाला देना। उसके बाद आता है अलूफ, जिसका सिनोनिम होगा अपार्ट, और अपार्ट मीन्स रिजर्व्ड, और अलूफ की मीनिंग होगी अलग या जुदा या उसके अलावा। उसके बाद आता है एमलगेमेट, जिसका सिनोनिम है combine. Combine means unite unite in one body. Amalgamate की मीनिंग है मुत्तहिद करना या मुरक्कब करना। उसके बाद आता है एमेस, जिसका सिनोनिम है कलेक्ट। एमेस मीन्स जमा करना या मेड़ना। उसके बाद आता है एम्बिगियस, जिसका सिनोनिम होगा डाउटफुल इन मीनिंग, जिसकी मीनिंग है गैर वाज़ेह या दो माना वाला लफ्ज़ जिसमें शक हो। उसके बाद आता है एमिनेबल, जिसकी सिनोनिम होगी रेडिली मैनेज्ड और willing to be led. Amenable की मीनिंग है चलन चलाने जैसा, असर डालने वाला, समझाने के काबिल, ये इसकी मीनिंग होगी। उसके बाद आता है एमिएबल, जिसका सिनोनिम होगा एग्रीएबल और लवेबल। एमिएबल की मीनिंग है खुशगवार, खुश मिजाज या हर दिल अजीज़। उसके बाद आता है एमिकेबल और फ्रेंडली। फ्रेंडली उसका सिनोनिम है। एमिकेबल की मीनिंग है दोस्ताना या सुलह चाहने वाला, मेहरबान। और एमनेस्टी और पार्डन। एमनेस्टी की मीनिंग होगी आम माफ़ी या माफ़ी देना, बख्शना। उसके बाद आता है एम्पल, उसका सिनोनिम होगा अबंडेंट। इनकी मीनिंग होगी कुशादा या ज़्यादा कि ज़्यादा होगा या काफ़ी, ये इसकी मीनिंग होगी। उसके बाद आता है एम्पलीफाई और टू मेक लार्ज या मोर पावरफुल, इसकी मीनिंग्स होगी ज़्यादा या तेज़ या पकड़ना। उसके बाद आता है एम्प्यूटेट, सिनोनिम होगा cut off part of body और प्रून। प्रून की माना मीनिंग्स होगी किसी इंसान का कोई उज़्व उससे अलग करना या काटना या कलम करना। उसके बाद आता है एनाल्जेसिक। एनाल्जेसिक की मीनिंग होगी दर्द दूर करने वाला। और उसके बाद आता है एनालगस और सिमिलर। एनालगस की मीनिंग होगी एक एक शक्ल, एक रूप, एक जैसा, यकसा, ये उसकी मीनिंग्स है। उसके बाद आता है एनोलॉजी और सिनोनिम है उसका सिमिलरिटी या पैरेललिज्म और उसकी मीनिंग होगी मुशाबहत, मुताबिकत, यकसानियत, ये उसकी मीनिंग्स हैं। उसके बाद आता है एनर्की और एब्सेंस ऑफ गवर्निंग बॉडी या स्टेट ऑफ डिसऑर्डर। एनर्की की मीनिंग है इंतशार, समाज या हुकूमत में निज़ाम की गैर मौजूदगी, अंधाधुंध जिसे बोलते हैं। उसके बाद आता है एंसलरी और serving as an aid और एक्सेसरी और एक्सिलरी। इनकी मीनिंग से मददगार, मुआविन, इमदादी। उसके बाद आता है एनिमेटेड और लिवली। एनिमेटेड मीन्स जेरा, पुरजोश, ज़िंदा दिल। और उसके बाद आता है एनिमोसिटी और एनिमिटी। एनिमिटी जो है उसकी सिनोनिम है। इसकी मीनिंग्स होगी तासुब, दुश्मनी, बुग़्ज़। और उसके बाद आता है एनिहिलेट और डिस्ट्रॉय। उसके साथ जो वर्ड मैं बोल रहा हूँ वो उसका सिनोनिम होगा। एनिहिलेट का सिनोनिम है डिस्ट्रॉय। उसकी मीनिंग है नीस्त व नाबूद करना, बिल्कुल तबाह कर देना, फना करना, सत्यानाश करना।
और उसके बाद आता है anonymous or having no name, means गुमनाम, नामालूम, जिसका कोई पता ना हो, नाम ना हो, उसे बोलेंगे एनोनिमस। उसके बाद आता है एंटागोनिज्म और सिनोनिम होगा एक्टिव रेजिस्टेंस। एंटागोनिज्म की मीनिंग है अमली मुखालफत, तासुब या दुश्मनी। और उसके बाद आता है एंटी क्लाइमैक्स। एंटी क्लाइमैक्स का मीन्स है उरूज के बाद ज़वाल। और उसके बाद वर्ड आता है नेक्स्ट एंटीपैथी, सिनोनिम होगा एवर्जन और डिसलाइक। इनकी मीनिंग्स होंगी नापसंदीदगी, नफ़रत का एहसास। और आज के लिए जो लास्ट वर्ड है वो है एंटीथेसिस और सिनोनिम होगा कंट्रास्ट। इनकी मीनिंग्स डायरेक्ट अपोजिट ऑफ और टू। एंटीथेसिस की मीनिंग्स है ज़िद या मुतज़ाद या इख्तलाफ। आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट वर्ड्स कवर करेंगे। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और घंटी को प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके।